हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं इंटीग्रेशन एक्सरसाइज 7.6 का क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं क्या है। इंटीग्रेट द फंक्शन ई की power x by 1 plus sine x और 1 प्लस कोस एक्स, ये क्वेश्चन दे रखा है। ध्यान से देखो क्या क्वेश्चन है हमारा। इंटीग्रेशन ई की पावर एक्स, ये इंटू में दे रखा है भाई, ई की power x into 1 plus sine x upon में 1 प्लस कोस एक्स, ये बाय में नहीं दे रखा, ये इनटू में है, ठीक है, ध्यान से देखना। इसका हमने क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है। अब पहली बात तो माइंड में आती है, सर ई की पावर एक्स दिख गया तो क्या मैं चेक कर सकता हूं हमारा जो क्वेश्चन है, क्या पता इस फॉर्म में दे रखा हो ई की power x f x plus f dash x, अगर इस फॉर्म में मिल गया तो मैं इजिली आंसर लिख दूंगा, ठीक है। तो भाई देखते हैं क्या ये इस फॉर्म में है। हमारे को क्या करना पड़ेगा, ई की पावर एक्स इंटू इसके अंदर कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे, कुछ छेड़खानी करनी पड़ेगी, इसके साथ कुछ फॉर्मूले पुट करने पड़ेंगे, तभी हम चेक कर सकते हैं ये इस फॉर्म में है या नहीं है। हम क्या करेंगे यहाँ पे वन प्लस साइन एक्स जो है, साइन टू एक्स का फॉर्मूला बताओ क्या होता है, two sine x cos x होता है या नहीं है। अब यहां पे अगर मुझे फॉर्मूला साइन एक्स का देखना है, एंगल मैंने हाफ कर दिया तो क्या हो जाएगा, यहां भी एंगल हाफ हो जाएंगे, two sine x by two cos x by two हो जाएंगे या नहीं। तो ये मैं यहां पे पुट कर सकता हूं, तो क्या आ गया two sine x by two और इंटू में कोस एक्स बाई टू। नीचे क्या है one plus cos x, one plus cos two x का फॉर्मूला ट्राइगोनोमेट्री में सीखा था हमने, टू कोस स्क्वायर एक्स होता है। अब मुझे चाहिए वन प्लस कोस एक्स का, तो क्या आ जाएगा यहां पे two cos square x by two, ठीक है। तो यहां पे क्या आ गया मेरे पास two cos square x by two d x. अब आपके माइंड में एक घोड़े दौड़ रहे होंगे, sir one plus cos x का तो साइन की फॉर्म में भी हमारा फॉर्मूला होता है, आपने साइन वाला क्यों नहीं पुट किया, रीजन बताओ सर। बिना रीजन के तो नहीं पढ़ेंगे हम Nexa Classes पे, हाँ रीजन बताओगे तो Nexa Classes का सपोर्ट भी करेंगे और दिल से जुड़े भी रहेंगे। तो सुन लो भाई, देखो यहां पे वन बाय, अगर मैं इसको सेपरेट करूंगा, one by cos square x आएगा, उल्टा लेके जाऊंगा तो ऊपर सीकेंट स्क्वायर आएगा, और यहां पे कोस से कटके टेन की फॉर्म आएगी, और सीकेंट और टेन आपस में रिलेट करते हैं एक दूसरे से, उनका इंटीग्रेशन पॉसिबल होता है ना, और उनका आपस में डिफरेंशिएशन भी एक दूसरे का उल्टा होता है, इसलिए मैंने कोस की फॉर्म में लेके आया मैं इसको, ठीक है। हाँ साइन की फॉर्म में भी लेके आ सकते हो, बट वो कोसिकेंट कोट की फॉर्म में आ जाएगा, उसका डिफरेंशिएशन आपको थोड़ा सा तंग करता है, आपको अच्छा नहीं लगता है, इसलिए आप इसको कोस की फॉर्म में लेके आओ। चलो भाई आगे, इंटीग्रेशन ई की पावर एक्स इंटू, इसको क्या लिख दूंगा मैं, one by two cos square x separate करके लिख दिया, और प्लस में two sine x by two Cos x by two divide by two cos square x by two, इस पूरे का dx बन रहा है ना ऐसे ही। देखो भाई टू से टू कट गया, एक कोस से एक कोस कट गया, यहां पे कुछ नहीं कटा, नहीं कटा तो हम काटेंगे। इसको ऊपर लेके आओ, one by two as it is, cos square x by two को लेके गए secant square x by two. Clear है या नहीं है? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ऊपर लेके गए हैं बस secant square x by two plus में sine x by two cos x by two क्या हो गया, टेन एक्स बाई टू और डी एक्स। अब इसको कंपेयर कर लो, ई की पावर एक्स इंटू ये तो हमारा एफ डैश एक्स है और ये हमारा एफ एक्स है। इस फॉर्म से कंपेयर करके देखो, यहां पे एफ एक्स इक्वल टू किसके हो गया मेरा, टेन एक्स बाई टू। अगर इसका डिफ्रेंसिएशन करूंगा टेन का क्या हो जाएगा, secant square x by two, और एक्स बाई टू का करूंगा तो वन बाई टू। क्लियर। और एफ डैश एक्स क्या है हमारा, one by two secant square x by two. तो यहां पे क्या लिखेंगे, so it is in form integration e की पावर एक्स एफ एक्स प्लस में एफ डैश एक्स। आगे पीछे लिखा जा सकता है, कोई बात नहीं, टू प्लस थ्री लिख लो, थ्री प्लस टू लिख दो, आंसर सेम ही आना है। तो इसका आंसर क्या होता है, ई की power f x plus c. तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, ई की power x into f x क्या है हमारा, टेन एक्स बाई टू और प्लस में सी। ये आंसर आ गया। समझ में आ गई बात। दूसरा, अगर इंटीग्रेशन बाय पार्ट करना चाहते हो तो इसको एक फंक्शन मानो, इसको अलग फंक्शन मानो, ये u ये v। इंटीग्रेशन बाय पार्ट भी करके देखना, थोड़ा सा लेंथी पड़ेगा पर आंसर यही आएगा। क्लियर क्वेश्चन? चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और ज्यादा से ज्यादा प्लीज बच्चों में शेयर करना nexa classes के बारे में, Class में बताओ सबको। Thank you students for your love and support for Nexa Classes. Thanks.